Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो कंटिन्यू कर रहे हैं युवराज बैच और क्लासेस चल रही हैं टेंस की और ये आपका है पार्ट नंबर थ्री। इसके पहले हम पार्ट वन और पार्ट टू कंप्लीट कर चुके हैं और अब हम पढ़ने वाले हैं पार्ट नंबर थ्री। तो आज हमें पढ़ना दोस्तों Present tense का दूसरा पार्ट और प्रेजेंट में हम पढ़ेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस का मतलब जो काम हो रहा होता है, मतलब जो काम चल रहा होता है। ओके, तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी पहचान क्या है। तो इस टेंस की पहचान क्या है कि इसमें जो मेन वर्ब होगी मुख्य क्रिया, जैसे कि खाना, पीना, चलना, उठना, बैठना, उसके साथ रहा है, रही है, रहे है, रहा हूं का प्रयोग होगा। ओके, रहा है, रही है, रहे हैं, रहा, रहा हूं, ये सारी चीज़ें लगेंगी। अब देखिए इसमें भी तीन प्रकार के टेंस होते हैं। सबसे पहले होता है अफर्मेटिव, फिर होता है निगेटिव, फिर होता है इंट्रोगेटिव। ओके, और सबके रूल होते हैं। तो अफर्मेटिव का रूल देखिए, सबसे पहले क्या आएगा? सब्जेक्ट। क्या आएगा?
Subject
सब्जेक्ट। फिर इसके बाद वर्ब लगेगी। तो वर्ब क्या रहेगी? Is am are. Is am, या तो इज लगाइए, या तो एम लगाइए, या तो आर लगाइए।
R
अब मैं बता देता हूं इज किसके साथ लगता है। इज लगता है ही के साथ, शी के साथ और इट के साथ इज लगेगा। एम किसके साथ लगता है? आई के साथ। और बाकी अगर जो प्लूरल है जैसे कि दे, ओके, दे हो गया, ठीक ना, वी हो गया, ठीक ना, दोज हो गया, दीज हो गया, इन सब के साथ जितने भी प्लूरल हैं इनके साथ क्या लगेगा?
those
आर लगेगा। क्या लगेगा? आर। अब फिर फर्स्ट वर्ब की first form plus I N G, जैसे गो है तो गो के साथ आई एन जी, गोइंग, और लास्ट में ऑब्जेक्ट, लास्ट में ऑब्जेक्ट। तो यही सिंपल रूल है आपके पास में। ओके, चलिए देखते हैं। जैसे सब लोग आपको देख रहे हैं, सब लोग आपको देख रहे हैं, तो चलिए इसको मैं बनाता हूं हिंदी में। पहले है सब लोग आपको देख रहे हैं, आपको देख रहे हैं। तो सबसे पहले क्या आता है? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट यहाँ पे कौन कौन देख रहा है? सब लोग, यानी ऑल द पीपल। पीपल सबसे पहले आता है क्या? सब्जेक्ट, ठीक ना।
subject
फिर इसके बाद क्या आती है? ऑक्सिलरी वर्ब। कौन सी वर्ब?
auxiliary
ऑक्सिलरी वर्ब। तो यहाँ पे क्या है? रहे हैं, तो क्या बहुत सब लोग हैं, ऑल द पीपल आर लगेगा, आर लगेगा।
R लगेगा R
तो ऑल द पीपल आर, देखने को क्या बोलते हैं? लुक। तो देख रहे हैं तो क्या लगेगा? लुकिंग।
at you
ओके, लुकिंग आपको, मतलब looking you, looking you. Okay, all the people looking you. तो क्या आएगा देखिए, all the people looking at you, यहाँ पे <clears throat> प्रेपोजिशन एट लगेगा। ओके, मतलब आपको यानी आप पर देख रहे हैं। तो जहां पर पर होता है, आप पर निगाह कहाँ है, मतलब नजरें कहाँ हैं? नजरें हैं आप पर, क्योंकि जो लोग देख रहे हैं तो नजरें आप पर हैं।
आप पर
ओके, तो लुकिंग के बाद याद रखिएगा लुकिंग एट होता है, लुकिंग एट, है ना।
At.
तो लुकिंग एट यू याद रखिएगा, कुछ चीजें इंग्लिश में ध्यान रखनी पड़ती हैं, यहाँ पे एट को ध्यान रखना पड़ेगा। All the people looking, all the people are looking at you. चलिए अगला आप बताएँगे, मैं घर आ रहा हूं।
I am coming home.
बिल्कुल सही, आई एम कमिंग होम। लोग उसका मजाक उड़ा रहे हैं,
मजाक मतलब
making fun
People are making fun
of him, बिल्कुल सही, मेकिंग फन ऑफ हिम। अब याद रखिएगा, देखिए कुछ प्रपोजिशन की आदत डालिए, है ना, जैसे making fun of him, him के पहले क्या लग गया यहाँ पे, ऑफ लग गया है, ये प्रपोजिशन है, हाँ, का मजाक उड़ा रहे हैं, उसका मजाक, तो ये प्रपोजिशन है कि जहां पे ऑफ लगता मतलब का लगता है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ऐसी जगह में ऑफ लगता है।
का
तो प्रपोजिशन जो होता है पढ़ाई करने से आता है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो ये है। गली में कुत्ते, अब यहाँ पे में है, में मतलब इन आता है, क्या आता है, इन, है ना। गली में कुत्ते भौंक रहे हैं,
The dogs are barking in the street.
बिल्कुल सही, the dogs are barking in the street, very good. Radha घर पर मूवी देख रही है,
Radha is watching movie in its home.
ओके, देखिए राधा इज वॉचिंग मूवी, है ना, एट होम लिखा है, घर पर है, ओके, घर के अंदर नहीं लिखा है, घर पर, घर पर। अगर बोलती घर के अंदर तो घर के अंदर बहुत बड़े घर में छोटी सी चीज के लिए इन लगता है, बट घर पर बोला है तो यहाँ पे एट लगेगा। Radha is watching movie at the home या एट होम, एट होम। वह घर के बाहर खेल रहा है,
He is playing
घर के बाहर, out of home, he is playing out of home.
out of home.
मैं अपनी खुद की कहानी लिख रहा हूं, I am writing, खुद की मतलब my own, own story, my own story.
I I am writing my my own story.
वह तुम्हें मूर्ख बना रहा है,
मूर्ख वाला
making fool, he is making, making you fool, he is making you fool, okay, ठीक है।
He is making fool, making
सो वह तुम्हें मूर्ख बना रहा है, he is making you fool, he is making you fool, ठीक है ना, he is making you fool.
fool.
चलिए अब देखिए इसके बाद आता है निगेटिव, क्या आता है इसके बाद, निगेटिव।
Negative.
तो बहुत ही सिंपल है, वही सब्जेक्ट है, इज एम आर है, बस उसके बाद आपको नॉट लगाना है। क्या लगाना है, नॉट, और वही है वर्ब की first form plus I N G plus object.
No.
तो बहुत ही सिंपल है कि इज एम आर के बाद क्या लग जाएगा, नॉट, है ना। <coughs> अब देखिए वो कहीं नहीं जा रहा है, वो यानी कि क्या, ही, वो मतलब he, he is not going anywhere, he is not going anywhere. मैं आज नहीं पढ़ रहा हूं,
I am not studying today.
very good, I am not studying today. लोग उससे बात नहीं कर रहे हैं,
People are not talking to him.
very good, not talking to me. उनमें से एक खाना नहीं खा रहा है, उनमें से एक खाना नहीं खा रहा है, one of them, hmm,
The one one of them is Not eating food.
Very good. One of them is not eating the food या ईटिंग फूड, दोनों सही है। वह अंग्रेजी नहीं बोल रहा है।
He he is do not speaking.
Do not नहीं आएगा, he is not speaking English.
He is not speaking English.
Okay, do नहीं आएगा, ये Present tense नहीं कि डू लगेगा, है ना। Present tense में जहां पर वह अंग्रेजी नहीं बोलता है वहां लगेगा he do not speak English, है ना। बट ये क्या है, इसमें देखिए रहा लगा है, मतलब ये क्या कंटिन्यूअस है। He is not speaking English, he is not speaking English. वह नाश्ता नहीं, नाश्ता नहीं कर रहा।
He is not
Yes, he is not taking breakfast.
taking breakfast.
Yes, वे नाश्ता नहीं कर रहे हैं।
They are not taking breakfast.
बिल्कुल सही, they are not taking breakfast. अगला, मैं कहानी नहीं लिख रहा हूं।
I am not writing a story.
Very good. वे गांव से वापस नहीं आ रहे हैं।
They are not coming from the village.
Coming back, वापस आना, है ना, वापस आना, तो वापस मतलब बैक और आना मतलब coming, coming back from village, ठीक है।
Coming back. Coming back from the village.
तो ये आपने देखा कि किस तरीके से बनता है हमारा निगेटिव। अब इसके बाद आता है इंट्रोगेटिव।
Interrogative.
इंट्रोगेटिव, अब देखिए इंट्रोगेटिव एक है जिसमें कि डब्ल्यू एच फैमिली यूज होगी और एक है जिसमें इंट्रोगेटिव में डब्ल्यू एच फैमिली यूज नहीं होगी, है ना।
हैं दो प्रकार।
हाँ, जैसे मैं बताता हूँ, देखिए जैसे राम खेल रहा है, है ना, राम इज प्लेइंग, राम खेल रहा है।
Ram is playing.
अब यदि मैं बोलूं क्या पहले आ जाएगा, <coughs> क्या अगर पहले आ जाए तो वही तरीका है कि आपको ऑक्सिलरी वर्ब से इस्तेमाल, क्या राम खेल रहा है,
Does the Ram is playing?
देखिए डज नहीं आएगा, मैं आपको बता दूं, ये इसमें इज एम आर लगता है ना, क्या राम खेल रहा है, तो यहाँ पे डज नहीं आता, यहाँ पे इज आता है।
Is Ram is playing?
Is Ram playing, is Ram playing, भाई इज आगे आ चुका है तो दोबारा इज नहीं आएगा। Is Ram playing, is Ram playing और क्वेश्चन मार्क, ठीक है ना।
Playing.
देखिए क्या था यहाँ पे, क्या पहले आ गया है, क्या पहले आ गया है।
हाँ.
अब दूसरी चीज, राम क्या खेल रहा है,
What is Ram playing?
है ना, राम क्या खेल रहा है, रहा है, तो क्या रूल है देखिए, सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली, तो डब्ल्यू एच फैमिली में क्या आएगा, व्हाट, ओके, फिर इज, क्योंकि राम सिंगुलर है, इज, <coughs> फिर क्या आएगा राम, और फिर क्या आएगा playing, what is Ram playing.
Ram playing.
तो दो अलग अलग चीजें हैं। तो अगर आपका क्या बाद में आ रहा है, डब्ल्यू एच सेंस बाद में आ रहा है, तो आपको डब्ल्यू एच फैमिली यूज करेंगे, अदरवाइज कहां शुरू होगा, डायरेक्टली इज एम आर से, फिर इसके बाद सब्जेक्ट, फिर वर्ब की first form I N G plus कितना ऑब्जेक्ट।
लेकिन पहले object.
चलिए देखते हैं क्या आप बताते हैं, तुम क्या कर रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, यस, तो देखिए क्या बाद में आ रहा, क्या बाद में आ रहा है, मतलब व्हाट से शुरू होगा, और तुम क्या, क्या होता है आर से, व्हाट आर यू डूइंग, तुम क्या कह रहे हो, What are you saying क्या गाँव में बरसात हो रही है?
What are you doing? What are you
अब देखिए क्या पहले आ चुका है, तो गाँव क्या है? सिंगुलर है, तो इज से स्टार्ट होगा।
Singular is
हाँ, तो देखिए इज गाँव में है ना, तो कहाँ से शुरू होते हैं ये सेंटेंस?
गाँव में
इट से। क्या शुरू होते हैं? वर्षा होने को क्या बोलते हैं? इट इज रेनिंग। क्या बोलते हैं? इट इज, हाँ, तो क्या यहाँ क्या होगा इसमें?
it's raining
Is it raining in the village, is it raining in the village.
raining in the village village
जैसे आपसे कोई बोलता यहाँ बारिश हो रही है, यहाँ बारिश हो रही है, तो उसका क्या बनता?
हो रही
इट इज रेनिंग। क्या होता है? इट इज, हाँ नहीं, हेयर नहीं लगाते, इट इज रेनिंग ओनली।
रेनिंग here बस इतना ही।
यहाँ को ही बोलते हैं कि इट इज रेनिंग। या हाँ, हेयर लगाना था, लगाना था, हेयर लग सकता था। बारिश हो रही है को बोलेंगे इट इज रेनिंग। मैं लिख देता हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। क्या लिखता हूँ मैं? बारिश हो रही है,
It is raining
हो रही है, तो मैं क्या बोलूँगा इसका? It,
is raining
it is raining, है ना। और यदि आप लिखोगे यहाँ बारिश हो रही है, यहाँ बारिश हो रही है, तो यहाँ पे इट इज रेनिंग, ओके, तो यहाँ पे बोलेगा it is R A N R A I N I N G, it is raining here आएगा, okay, it is raining here. अब आपसे पूछा गया है कि क्या गाँव में बरसात हो रही है? Is it raining in the village. क्या लोग स्टेज पर नाच रहे हैं? लोग मतलब are the people, are people dancing on the stage, okay.
are the people
वो तुम्हारे साथ, वो बच्चे तुम्हारे साथ कहाँ पर खेल रहे हैं? वो बच्चे तुम्हारे साथ कहाँ पर खेल रहे हैं? वो बच्चे तुम्हारे साथ कहाँ पर खेल रहे हैं, है ना। <coughs>
वो मतलब
वो बच्चे तुम्हारे साथ कहाँ पर खेल रहे हैं? हाँ, वो मतलब वह है ना, वो मतलब दोज, दोज, दीज का दोज, वो मतलब दोज, दीज मतलब ये, दोज मतलब वो, है ना।
वो मतलब क्या होगा? मतलब इंग्लिश पे
तो देखिए कहाँ से कहाँ पर से स्टार्ट हो रहा है, तो क्या आएगा? Where are, where are those children, those children playing with you, where are those children playing with you.
are you
क्या वह मेरे लिए नाश्ता बना रही है? क्या वह मेरे लिए नाश्ता बना रही है? तो क्या होगा? Is she start, is she preparing breakfast for me.
is she preparing breakfast for me?
क्या तुम्हारा भाई इस कंपनी में जॉब कर रहा है? फिर से इज से स्टार्ट होगा।
Is is your brother doing doing a job in this company?
Is your brother doing a job in this company? क्या वह इस होटल में रुका हुआ है?
Is he
इज ही स्टेइंग, रुकने को क्या बोलते हैं? Stay.
in this hotel?
Is he staying इस होटल में, तो यहाँ पे आएगा एट, इन ही आएगा। क्या आएगा?
In
इन, इन आएगा। अगर बोला होटल पर रुका हुआ है तो पर, एट आता। In this hotel, in this hotel. वह घर पर क्या कर रहा है? What, he doing at home.
what is
देखिए पहले व्हाट आया है, फिर इसके बाद क्या आएगा? Is. What is he doing at home. तुम कहाँ जा रहे हो?
Where are you going?
Very simple, where are you going. तुम्हारा भाई आजकल कहाँ रह रहा है?
Where is your brother?
Where is your brother living nowadays. Nowadays है ना, नाउडेज नहीं नाउ अडेज। आजकल को क्या बोलते हैं? Nowadays. Yes, where is, और क्वेश्चन मार्क रहेगा। तुम क्या खा रहे हो? What are you eating. वह फोन पर किससे बात कर रहा है? अच्छा, किससे, किससे को बोलते हैं टू वूम। क्या बोलते हैं?
To whom.
हाँ, तो यहाँ का डब्ल्यू एच वर्ड जो होता है वो आएगा टू वूम, टू वूम है ना, वह टू वूम, तो टू वूम के साथ क्या आएगा? इज, क्योंकि वह के लिए क्या यूज होता है? Is. To whom is he talking on the phone. किससे को याद रखिएगा, बोलते हैं हम लोग टू वूम, है ना। जैसे मैं बोलूंगा तुम किससे बात कर रहे हो, तो मैं बोलूंगा to whom you are talking, to sorry to whom, to whom are you talking. जैसे मैं आपसे बोलूंगा कि तुम किससे बात कर रहे हो, किससे बात कर रहे हो।
कर रहे हो,
ओके, तो किससे को क्या बोलते हैं? टू हुम। ओके, फिर मैं किससे पूछ रहा हूं? तुम, तुम के लिए क्या लगता है? आर।
आर।
फिर क्या आएगा? यू।
टॉकिंग।
फिर क्या आएगा? Talking. To whom are you talking. Clear है? यस। चलिए, तो ये हो चुका है। अब इसके बाद आता है निगेटिव इंट्रोगेटिव। एक मिक्स वाला वर्ड है निगेटिव और इंट्रोगेटिव। रूल वही है, सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली, फिर इज एम आर, फिर सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद क्या लगेगा? नॉट, और नॉट के बाद वर्ब की first form plus I N G plus object, है ना। जैसे मैं एक सिंपल सा सेंटेंस बोल देता हूं, क्या तुम खेल नहीं रहे हो? क्या तुम
खेल नहीं रहे,
खेल नहीं रहे हो। तो क्या शुरू होगा? क्या पहले आ चुका, मतलब are.
Are you do not playing.
Do नहीं आएगा, याद रखिएगा, आर है, यू है, फिर इसके बाद सीधे आएगा नॉट प्लेइंग, हाँ है ना। और यदि प्लेइंग, हाँ C P L A I N G, ठीक है, पी एल ए, ये आ जाएगा। अब ये है कि तुम क्या खेल नहीं रहे हो,
वो व्हाट,
खेल नहीं रहे हो। ओके, तो कहाँ शुरू होगा? व्हाट से।
What are you do not
What are you not playing, yes you not playing. चलिए अब देखते हैं कुछ इसकी प्रैक्टिस। क्या तुम अब नहीं पढ़ रहे हो?
Do you
डू नहीं आएगा भाई, पढ़ रहे हो आर से स्टार्ट होगा। Are you not studying now, are you not studying now. तुम आजकल हमारे घर क्यों नहीं आ रहे हो? देखो क्यों बाद में आ रहा है तो वाई से स्टार्ट होगा। Why are you not coming to our home nowadays. Aman बात क्यों नहीं कर रहा है? अमन क्यों, क्यों इन्हें वाई से शुरू होगा। Why is Aman, Not talking ठीक है ना? मतलब आपको सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाना है। सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाना है। वो स्कूल क्यों नहीं जा रहा? वो है ना?
Why?
तो पहले वाई से शुरू होगा। Why is he not going to school तो क्या तुम कॉलेज नहीं जा रहे हो?
Why Do
क्या तुम कॉलेज नहीं जा रहे हो?
you
बिल्कुल गलत। आर से शुरू होगा। Are you not going to college are you not going to college क्या वे तुम पर नहीं हंस रहे हैं? Are they not laughing at you वे इस कंपनी में जॉब क्यों नहीं कर रहे हैं? क्यों? Why Why are they not doing a job in this company तुम कौन सी मूवी नहीं देख रहे हो?
Why? They not
तुम कौन सी मूवी नहीं देख रहे हो? तो कौन सी आया है? है ना? हाँ विच बिल्कुल सही। Which movie are you not watching which movie are you not watching तो बच्चों ये था हमारा आज का हमारा पूरा हमने कंटिन्यूस कर लिया है जिसमें हमने आपका सिंपल एफर्मेटिव भी पढ़ा निगेटिव भी पढ़ा फिर हमने इसमें इंट्रोगेटिव भी पढ़ा और साथ ही साथ हमने निगेटिव इंट्रोगेटिव भी हमने कंप्लीट कर लिया है। तो बच्चों ये आपकी एक्सरसाइज यहीं पर कंप्लीट होती है। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone Yuvraj batch से आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत।